देखिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम bihar deled के एंट्रेंस एग्जाम में प्रीवियस ईयर पूछे गए ह्यूमन ब्रेन से साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चंस करने वाले हैं। और प्रीवियस ईयर आपको पता है दोस्तों, आपका जो एग्जाम है ये कई दिनों तक चला था और दो शिफ्ट में एग्जाम हुए थे। तो उन सभी डेज में जो ह्यूमन ब्रेन के ओनली जो क्वेश्चंस पूछे गए थे इस टॉपिक के, उन्हीं के क्वेश्चंस आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं। और ये टॉपिक दोस्तों आपका सिलेबस में भी दिया गया है, इसलिए मैं बार बार यही कहता हूं कि आप पहले सिलेबस में जो टॉपिक दिया गया है उसको कंप्लीट कीजिए, then उसके बाद आप आउट ऑफ सिलेबस तैयारी कीजिए, क्योंकि मोस्टली क्वेश्चंस जो सिलेबस में दिए गए हैं टॉपिक उन्हीं से पूछे जाते हैं, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है, मनुष्य के मस्तिष्क में ताप नियंत्रण केंद्र कौन होता है? दोस्तों हमारे ब्रेन में दो ग्रंथियां स्थित होती हैं। एक होता है दोस्तों पीयूष ग्रंथि, जिसे हम इंग्लिश में पिट्यूटरी ग्लैंड कहते हैं, और इसे हम दोस्तों मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि दोस्तों ये अन्य ग्रंथियों को नियंत्रित करता है और ये दोस्तों वृद्धि हार्मोन भी रिलीज करता है, ठीक है ना, इसलिए इसे हम मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। और दूसरा होता है दोस्तों, इसी के पास में स्थित होता है हाइपोथैलेमस ग्रंथि। अब ये क्या करता है दोस्तों, तो ये जो है ना हार्मोन रिलीज करके हमारे ब्रेन में जो है ना ताप को जो है नियंत्रित करता है। I hope आपको समझ में आया होगा। तो मनुष्य के मस्तिष्क में ताप नियंत्रण केंद्र कौन होता है? हाइपोथैलेमस ग्रंथि। देखिए यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, देखिए एक है पिट्यूटरी ग्लैंड जो कि बहुत ही छोटा होता है, सबसे छोटा ग्रंथि यही होता है जो कि ह्यूमन ब्रेन में स्थित होता है और इसका वजन 0.6 ग्राम के आसपास होता है, ठीक ना। और देखिए उसके पास में एक स्थित होता है हाइपोथैलेमस ग्रंथि, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन, मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक निगरण और उल्टी का नियमन केंद्र है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों मेड्यूला। अब दोस्तों ये मेड्यूला कहां पर स्थित होता है, इसे और हम क्या कहते हैं और इनका क्या कार्य होता है, ये हम देख लेते हैं। देखिए यहां पर आप लोग ये देख रहे हैं ना, देखिए ये जो आप देख रहे हैं इसे हम ब्रेन स्टेम कहते हैं और यही होता है दोस्तों मेड्यूला, जिसका कार्य क्या है। देखिए यहां पर changes in heart rate, breathing, blood pressure, vomiting, swelling और डाइजेशन, ये इनका कार्य है, ठीक है ना। I hope आपको समझ में आया होगा। तो इन्हीं में से क्वेश्चंस बनते हैं। चलिए थर्ड क्वेश्चन करते हैं, मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र कौन होता है? चलिए हम समझते हैं। देखिए दोस्तों ये है ह्यूमन ब्रेन। अब दोस्तों इसमें कौन सा बुद्धि का केंद्र है, उसे हम क्या कहते हैं? चलिए यहां पर आप लोग पढ़िए। देखिए मानव मस्तिष्क का जो सबसे बड़ा वाला भाग होता है ना, ह्यूमन ब्रेन का जो सबसे बड़ा वाला पार्ट होता है, इसे हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? सेरेब्रम कहते हैं और हिंदी में परम मस्तिष्क कहते हैं, ठीक है ना। ह्यूमन ब्रेन का जो सबसे बड़ा वाला पार्ट होता है इसे हम क्या कहते हैं दोस्तों? इंग्लिश में सेरेब्रम और हिंदी में परम मस्तिष्क, ठीक है ना। और उसके बाद एक उसके बगल में एक जो भाग होता है इसे हम क्या कहते हैं? सेरेब्लम कहते हैं। तो ह्यूमन ब्रेन का जो बुद्धि का केंद्र होता है ना, ये होता है दोस्तों सेरेब्रम, जिसे हम परम मस्तिष्क कहते हैं। और ये और क्या क्या कार्य करता है?
ये यहाँ पर आप लोग पढ़िए। देखिए, इंटेलिजेंस बुद्धि, लर्निंग सीखना, जजमेंट जज करना, speech and memory, sense of hearing, vision, taste and smell, skeletal muscle movement, ये इनका कार्य है, ठीक ना। तो बुद्धि का जो केंद्र है ये है हमारा परम मस्तिष्क, जिसे हम इंग्लिश में सेरेब्रम कहते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सेरेब्रम, ठीक है ना। देखिए फोर्थ क्वेश्चन में पूछा गया है प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहां पर स्थित होता है। दोस्तों प्रतिवर्ती क्रियाएं क्या होती है ये पहले हम समझते हैं। तो प्रतिवर्ती क्रियाओं को हिंदी में एक और नाम से जाना जाता है, इसे हम अनैच्छिक क्रियाएं भी कहते हैं। मतलब कि ऐसी क्रियाएं जो हमारी इच्छा के बिना हो जाता है, ठीक ना, जिसके बारे में हमें पता नहीं होता है, हमारे ब्रेन को नहीं पता होता है, उसे हम प्रतिवर्ती क्रियाएं कहते हैं। एग्जाम्पल के रूप में दोस्तों, अगर कोई गर्म चीज है, अगर अचानक उस पर हमारा हाथ जो है टच हो जाता है तो तुरंत हम हटा लेते हैं, ठीक ना। तो ये एक प्रतिवर्ती क्रियाएं हैं। अब दोस्तों इसमें क्या है ना कि हमारा जो है ब्रेन सिग्नल देता है कि हमने कोई गर्म वस्तु को टच किया और तुरंत हम हटा लेते हैं। तो ये जो है ना, ये नियंत्रण केंद्र जो है ये कशेरुक रज्जु में स्थित होता है, जिसे हम स्पाइनल कॉर्ड कहते हैं। अब दोस्तों इसका क्या कार्य होता है थोड़ा ऐसा यहाँ पर आप लोग समझिए। देखिए, the spinal cord is a long tube like band of tissue, ठीक ना। It connects your brain to your lower back, ठीक ना। इससे जो है ब्रेन हमारा कनेक्ट होता है। Your spinal cord carries nerve signal, देखिए ये जो है कैरीज करता है nerve signal from your brain to your body, मतलब हमारे बॉडी के विभिन्न पार्टों से जो है ना नर्व सिग्नल जो है हमारे दिमाग तक जाता है, मतलब दिमाग हमारा भेजता है नर्व सिग्नल। तो इससे आपको ये पता चलता है कि हमारा जो ब्रेन जो है ना, इससे मतलब कि अचानक जो है पता चलता है और तुरंत हम क्रियाओं को, मतलब तुरंत हम अपने बॉडी को सेव करने के लिए कुछ क्रियाएं करते हैं अचानक, तो इसे हम जो है प्रतिवर्ती क्रियाएं कहते हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? कशेरुक रज्जु, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मस्तिष्क के किस भाग में भूख लगने व भोजन से दृष्टि की अनुभूति कराने के केंद्र स्थित होते हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों हाइपोथैलेमस में, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेरु तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है? दोस्तों मेरु तंत्रिकाओं की संख्या 31 होती है, लेकिन इनमें तो कहीं पर है नहीं, तो इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 7 दोस्तों मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद कर लीजिएगा। मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है? चलिए हम देखते हैं। देखिए ये है ह्यूमन ब्रेन और इसमें सबसे बड़ा वाला पार्ट कौन सा है? ये है सबसे बड़ा वाला पार्ट, ठीक ना। ये जो आप देख रहे हैं, ये जो आप देख रहे हैं, तो इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम इंग्लिश में सेरिब्रम कहते हैं और हिंदी में क्या कहते हैं? तो हिंदी में दोस्तों हम इसे परम मस्तिष्क कहते हैं, ठीक ना। यही जो है ह्यूमन ब्रेन का सबसे बड़ा भाग होता है, जिसे हम हिंदी में परम मस्तिष्क और इंग्लिश में सेरिब्रम कहते हैं, ठीक ना। और इसका क्या कार्य है ये तो आपको पता चल ही गया है, ठीक ना, याद कर लीजिएगा। देखिए इसका सही आंसर ऑप्शन सी होगा। मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों 8, ठीक है ना, 8 होती है। सेरेब्रम किससे संबंधित है? तो ये दोस्तों ह्यूमन ब्रेन से संबंधित है और ये मानव मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है। नाड़ी दर मतलब पल्स रेट कहाँ से मापा जाता है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों धमनी से, ऑप्शन सी इसका, सॉरी ऑप्शन बी इसका सही होगा, ठीक है ना, धमनी से। अब दोस्तों ये आर्टरीज क्या होते हैं, इनका क्या कार्य होता है, ये भी आप लोग समझिए, जिसे हम हिंदी में धमनी कहते हैं। देखिए arteries part of your circulatory system, रक्त परिसंचरण तंत्र का ये एक भाग है। Are the blood vessels, ठीक है ना, ये ब्लड वेसल्स होते हैं मतलब रक्त वाहिकाएं होते हैं, जिसके द्वारा जो है ना that bring oxygen rich blood from your heart to all of your body cells, मतलब रक्त के सभी हमारे जो शरीर है, हमारे शरीर की जो कोशिकाएं हैं उनको दोस्तों जो है ना ये ऑक्सीजन रिच मतलब ऑक्सीजन युक्त ब्लड को हार्ट से शरीर के विभिन्न कोशिकाओं तक पहुंचाने का काम करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? दोस्तों हमारा जो ब्रेन है ये लगभग दोस्तों 1350 ग्राम का होता है। सही आंसर ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेनिनजाइटिस रोग किसको प्रभावित करता है? ये रोग दोस्तों हमारे मस्तिष्क को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा मानव हार्मोन नहीं है? देखिए मैंने आपको दोस्तों हार्मोन के बारे में पढ़ाया था, कौन सी ग्रंथि कौन सा हार्मोन रिलीज करता है, कौन सी ग्रंथि कौन सा एंजाइम रिलीज करता है, ह्यूमन हार्मोन कौन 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 से होते हैं और प्लांट्स हार्मोन कौन कौन से होते हैं। अगर आपने ये नहीं पढ़े हैं तो आप पिछली क्लासेस को देख सकते हो, ठीक ना। देखिए इसमें ये इंसुलिन, सिक्रेटिन और एड्रीनालिन, ये तीनों दोस्तों मानव हार्मोन है। ऑक्सीन जो है ये प्लांट्स हार्मोन है, ठीक ना। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी जो पूछा गया है। आपातकालीन घटनाओं के समय कौन सी ग्रंथि तुरंत एक्टिव हो जाती है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों एड्रीनल, ठीक ना, जो कि एड्रीनालिन हार्मोन रिलीज करता है, ये वाला हार्मोन रिलीज करता है, ठीक ना, एड्रीनल ग्रंथि। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग हार्मोन है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों option A. Next question, Langerhans उपद्वीप पाए जाते हैं। देखिए इसका सही आंसर होगा दोस्तों पैनक्रियाज में। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ स्टूडेंट कंफ्यूज हो रहे होंगे कि ये लैंगरहैंस उपद्वीप क्या होते हैं। तो ये दोस्तों कोशिकाओं का जो है ना नाम है, ये एक प्रकार के कोशिका होते हैं जो कि अग्नाशय ग्रंथि में पाए जाते हैं और अग्नाशय ग्रंथि को हम इंग्लिश में पैनक्रियाज कहते हैं, ठीक है। तो ये लैंगरहैंस उपद्वीप जो है ये पैनक्रियाज में पाए जाते हैं। ब्रेन की बीमारी को पहचाना जाता है, किसके द्वारा पहचाना जाता है? तो इसे दोस्तों शॉर्ट फॉर्म में हम EEG कहते हैं, ठीक है ना। और हार्ट की बीमारी को पहचानने के लिए हार्ट के फंक्शन को और इसकी एक्टिविटी को जांच करने के लिए ECG करते हैं, ठीक है ना। ये आपको अपने सुने होंगे। और ब्रेन की बीमारी को पहचाना जाता है EEG के द्वारा। अब दोस्तों EEG क्या होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ये क्या कार्य करता है, ये थोड़ा सा आप लोग समझिए, ठीक है ना, डिटेल में। इसका फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ, याद कर लीजिएगा। Is a test that measure electrical activity in the brain using small metal disc electrodes attached to the scalp.
Brain cell communicate by electrical impulse and are active all the time, ठीक ना, इवन ड्यूरिंग अ स्लीप, मतलब जब हम सो रहे होते हैं उस टाइम भी जो है ये एक्टिव रहता है। This activity shows up as wavy line on an EEG recording, ठीक ना। इस उपकरण में जो है क्या कहा गया है, ये एक्टिविटी शो करता है। देखिए यहाँ पर किस तरीके से ये किया जाता है EEG test, ठीक ना। याद कर लीजिएगा, EEG का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रोइनसेफेलोग्राफ, इलेक्ट्रोइनसेफेलोग्राफ, ठीक ना। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा, EEG। तंत्रिका तंत्र पर मस्तिष्क का कौन सा भाग नियंत्रण रखता है? ये क्वेश्चन दोस्तों मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसका सही आंसर होगा परमस्तिष्क, सेरिब्रम, जिसे हम सेरिब्रम कहते हैं। देखिए अब दोस्तों तंत्रिका तंत्र क्या होता है, आप में से मोस्टली स्टूडेंट को पता होगा। तंत्रिका तंत्र दोस्तों हमारे स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू जो है ये सेरिब्रम से कनेक्ट होता है, ठीक है ना। और ये क्या करता है दोस्तों, सेरिब्रम से जब कनेक्ट होगा तो सेरिब्रम ही तो सिग्नल उसको भेजेगा, और मेन कार्य जो नियंत्रित शरीर को नियंत्रित, शरीर को सामंजस्य स्थापित करने का जो कार्य करेगा वो कौन करेगा, यही करेगा, तंत्रिका तंत्र के थ्रू सेरिब्रम करेगा, तो वही है, ठीक ना। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, अल्जीमर रोग से मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? इसका सही आंसर होगा दोस्तों मस्तिष्क। अब दोस्तों ये अल्जीमर रोग क्या है, तो ये दोस्तों याददाश्त, सोचने संबंधित एक जो है रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीयूष ग्रंथि को नियंत्रित करने वाली ग्रंथि कौन सी है? तो पीयूष ग्रंथि के पास में जो ग्रंथि स्थित है ना, वही दोस्तों पीयूष ग्रंथि को नियंत्रित करता है। कैसे करता है? तो हार्मोन रिलीज करके, ठीक ना। इसका सही आंसर क्या होगा? हाइपोथैलेमस ग्रंथि, ठीक ना। अब दोस्तों देखिए कई बार एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो इंडोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं ये क्या रिलीज करते हैं और एक्सोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं ये क्या रिलीज करते हैं। तो जो अंतःस्रावी ग्रंथियां होती है, जैसे उसमें हाइपोथैलेमस आ गया, उसमें दोस्तों पिट्यूटरी ग्लैंड आ जाता है, ठीक ना, एड्रीनल ग्लैंड आ जाता है। तो ये सभी जो होते हैं ना, ये अंतःस्रावी ग्रंथियां होते हैं और ये दोस्तों क्या रिलीज करते हैं, हार्मोन छोड़ते हैं, ठीक ना। और जो बहिर्स्रावी ग्रंथियां होते हैं वो क्या छोड़ते हैं, वो एंजाइम। I hope आपको समझ में आया होगा। थायराइड ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन कौन सा है? तो थायराइड ग्रंथि द्वारा दोस्तों थायरोक्सिन हार्मोन रिलीज किया जाता है, ठीक ना। और थायरोक्सिन की कमी से क्या होता है? थायरोक्सिन की कमी से दोस्तों घेंघा रोग होता है, जिसे हम इंग्लिश में ग्वाइटर रोग कहते हैं। और थायरोक्सिन के निर्माण में कौन सा मतलब विटामिन या सॉरी क्या सहायक है? तो थायरोक्सिन के निर्माण में दोस्तों आयोडीन की जरूरत होती है, और आयोडीन की कमी से ही दोस्तों थायरोक्सिन हार्मोन जो है ना, मतलब कि थायरोक्सिन हार्मोन नहीं बनता है। आयोडीन की कमी से थायरोक्सिन हार्मोन नहीं बनता है और इस सिचुएशन में क्या होता है, ग्वाइटर रोग हो जाता है, ठीक ना। तो इसके लिए आयोडीन की जरूरत होती है। शरीर संतुलन मस्तिष्क के किस भाग द्वारा नियंत्रित किया जाता है? देखिए शरीर या फिर कह सकते हो शारीरिक संतुलन मस्तिष्क के किस भाग द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो ये नियंत्रित किया जाता है दोस्तों अनुमस्तिष्क के द्वारा, जिसे हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? इसे हम इंग्लिश में सेरिबेलम कहते हैं, ठीक ना। देखिए यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, देखिए ये है सेरिबेलम, ठीक ना, और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग इसका क्या कर रहे हैं, बैलेंस एंड कोऑर्डिनेशन पोस्चर, शरीर को शारीरिक संतुलन को बनाने में यही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जिसे हम इंग्लिश में सेरिबेलम और हिंदी में अनुमस्तिष्क कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 24, देखिए कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी व बहिर्स्रावी दोनों प्रकार की होती है? तो इसे दोस्तों हम अग्नाशय ग्रंथि कहते हैं, ठीक ना। और इससे देखिए जब ऐसी ग्रंथि जो दोनों प्रकार का हो, एक्सोक्राइन और इंडोक्राइन दोनों प्रकार का हो, तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम मिक्स ग्लैंड कहते हैं, ठीक है ना। और उसे हम हिंदी में मिश्रित ग्रंथि कहते हैं। तो अग्नाशय जो है ये मिश्रित ग्रंथि होता है, ठीक है, जिसे हम इंग्लिश में पैनक्रियाज कहते हैं। निम्न में से कौन सी ग्रंथि हमें संकट अवस्था में संघर्ष अथवा प्लान के लिए तैयार करती है? तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों एड्रीनल, ठीक है ना, एड्रीनल ग्रंथि, जो कि एड्रीनालिन हार्मोन रिलीज करता है, ठीक ना। I hope आपको समझ में आया होगा। और आप लोग दोस्तों अगर और भी क्वेश्चंस करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप लोग प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा।